हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर 8 का एग्जांपल नंबर 5 देखते हैं क्या है। In triangle O P Q right angle at P. हमारे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाएंगे, बाकी क्वेश्चन बाद में पढ़ेंगे। इसके अंदर हमें राइट एंगल एट पी दे रखा है, तो ये जो राइट एंगल है मतलब 90 डिग्री, वो किस पे है, पी पे। बाकी क्या लिख देंगे हम, ओ पी क्यू। यहां से भी स्टार्ट कर सकते थे ओ पी क्यू, जैसे आपका दिल करे वो कर सकते हो, ठीक है। अब इसके अंदर हमें O P equal to 7 centimetre given है, ये वाली साइड जो है वो 7 सेंटीमीटर गिवन है, और O Q minus O P Q 1 given है। Then determine the values of sine Q and cos Q. तो साइन क्यू और कोस क्यू की वैल्यू हमने फाइंड आउट करनी है। तो सबसे पहले हमें गिवन जो है वो राइट डाउन करेंगे। गिवन क्या है, O P equal to 7 centimetre, और क्या गिवन है, O Q minus P Q equal to 1 centimetre given है। टू फाइंड, क्या फाइंड आउट करना है हमें, हमें साइन क्यू की वैल्यू और कोस क्यू की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। चलिए देखते हैं किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, राइट एंगल ट्रायंगल गिवन है तो हम क्या अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे, पाइथागोरस थ्योरम, और तो कुछ बनता ही नहीं हमारा। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, in triangle O P Q by Pythagoras theorem. क्या होता है, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर मींस ओ क्यू का स्क्वायर is equal to किसके होगा, ओ पी स्क्वायर प्लस में पी क्यू का स्क्वायर। यही होता है, कोई दिक्कत नहीं है, राइट डाउन कर दिया हमने। अब यहां पे हमें गिवन क्या चीज है, O Q minus P Q equal to 1 given है, तो यहां से क्या मैं ओ क्यू की वैल्यू निकाल सकता हूं, बिल्कुल निकाल सकता हूं। माइनस पी क्यू को इस तरफ ले जाओ तो यहां पे O Q is equal to क्या हो जाएगा, 1 प्लस पी क्यू। देखो ध्यान से, ओ क्यू मेरे पास लेफ्ट हैंड साइड है तो ओ क्यू की वैल्यू यहां से निकल सकती है मेरी, माइनस पी क्यू को इस तरफ ले गया 1 प्लस पी क्यू, और इस वैल्यू को यहां पे पुट कर दूंगा मैं, ठीक है। तो यहां पे क्या आ गया मेरे पास, 1 प्लस पी क्यू का square is equal to O P square plus में पी क्यू का स्क्वायर। क्लियर। अब यहां पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर आइडेंटिटी ओपन कर सकता हूं, क्या होती है, A square plus B square plus two A B. तो 1 का स्क्वायर 1 प्लस पी क्यू का स्क्वायर प्लस में two P Q is equal to O P की वैल्यू हमें गिवन है 7, तो 7 का स्क्वायर प्लस में पी क्यू हमें नहीं गिवन है तो पी क्यू का स्क्वायर।
यहाँ पे सिंप्लीफाई करते हैं, देखो right hand side P Q square है, ये भी पी क्यू स्क्वायर है, कैंसिल आउट हो जाएगा, या फिर इसको इस तरफ लेके आओगे माइनस होके कैंसिल आउट हो जाएगा, घबराने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे क्या बच गया, one plus two P Q equal to seven का स्क्वायर फोर्टी नाइन, तो two P Q is equal to क्या आ गया, फोर्टी नाइन माइनस वन, तो two P Q is equal to forty eight, और P Q is equal to क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फोर। तो पी क्यू की वैल्यू आ गई मेरे पास ट्वेंटी फोर। दो साइड तो आ गई, थर्ड साइड निकालनी है। अब थर्ड साइड यहां से निकल जाएगी मेरी, तो क्या आ जाएगा, O Q is equal to क्या हो जाएगा, under root O P square plus P Q का स्क्वायर। तो O Q is equal to क्या हो गया, अंडर रूट ओ पी कितना था, सेवन का स्क्वायर प्लस में पी क्यू कितना निकला है, ट्वेंटी फोर का square. O Q is equal to क्या आ गया, अंडर रूट सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन प्लस में ट्वेंटी फोर का स्क्वायर होता है फाइव सेवेंटी सिक्स, तो अंडर रूट क्या आ गया सिक्स ट्वेंटी फाइव, और सिक्स ट्वेंटी फाइव का रूट क्या होता है ट्वेंटी फाइव। तो ये साइड भी आ गई मेरे पास। अब जी चाहे जिसकी वैल्यू हम फाइंड आउट कर सकते हैं। हमें निकालना है साइन क्यू, तो sine Q is equal to किसके होता है, जल्दी सोचो, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, पी बाय एच। अब बात आती है पी कौन सा है, ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, यहीं पे बच्चे गलती करते हैं। पी होता है, यहां पे देखो एंगल क्या है क्यू, तो इस क्यू पे क्या करो एंगल बना लो, ये बन गया। इस एंगल के सामने वाला परपेंडिकुलर होगा, ये बेस, ये हाइपोटेन्यूज। 90 डिग्री के सामने हाइपोटेन्यूज होता है, एंगल के सामने हमारा क्या होता है परपेंडिकुलर, जो बच गया वो बेस होता है। पी बाई एच चाहिए, पी की वैल्यू है हमारे पास सेवन, एच की वैल्यू है ट्वेंटी फाइव, तो seven by twenty five. Similarly cos Q की वैल्यू चाहिए हमें, यही तो वैल्यू फाइंड आउट करनी थी। कोस किसके इक्वल होगा, B by H, base by hypotenuse. अब बेस देखो यहां पे कौन सा होगा ट्वेंटी फोर, क्योंकि ये परपेंडिकुलर है, तो ट्वेंटी फोर अपॉन में हाइपोटेन्यूज क्या है twenty five. This is the answer. I hope आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन, कोई भी डाउट नहीं होगा। एक बार मैं एक चीज दोबारा बता देता हूं, यहां से एंगल देखो साइन क्यू, क्यू जो एंगल ड्रॉ किया है इसके सामने परपेंडिकुलर होगा। अगर यहां पे साइन ओ पूछ रखा होता तो यहां पे एंगल ड्रॉ करते और एंगल के सामने ये परपेंडिकुलर हो जाता हमारा। समझ में आ गई अब बात? कोई भी डाउट किसी प्रकार का लगे तो आप मुझे कमेंट करके जरूर पूछ लें, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बहुत सारा शेयर करें। Thank you students for your love and support for this channel. Thanks.